सब्सक्राइब कीजिए fine investment चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट share market अपडेट्स पाने के लिए। अगर आप नया डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक से ओपन कर सकते हैं, जहां पर आपको कई सारे अच्छे ऑफर्स भी मिलेंगे, साथ ही साथ आपके ipo में अलॉटमेंट के चांसेस भी बढ़ जाएंगे।
आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Anand Rathi wealth management services limited company के ipo का ग्रे मार्केट में आज यानी कि तेरह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के दिन क्या प्रीमियम चल रहा है। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और आप हमारे Telegram Channel को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहां पर मैं आपको ट्रेडिंग कॉल्स प्रोवाइड करता हूं। आप हमें ट्विटर पर भी फॉलो ज़रूर करें, जहां पर न्यूज़ अपडेट आपको सबसे पहले मिल जाती है। दोनों का ही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब देखिए, जो ipo है दो से छह दिसंबर के बीच ओपन था अप्लाई करने के लिए। वहीं पाँच सौ तीस से पाँच सौ पचास रुपए के बीच इसका प्राइस बैंड रखा गया था, यानी पाँच सौ पचास रुपए में आपको एक share अलॉट हुआ है। अब देखिए, इसका अलॉटमेंट आ चुका है और अगर आपने अभी भी अलॉटमेंट चेक नहीं किया है तो लिंक इन टाइम की वेबसाइट पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। लिस्टिंग की बात करें तो कल के दिन यानी चौदह दिसंबर को ये मार्केट में लिस्ट होने जा रहा है। अब देखिए, ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो आज के दिन प्रीमियम करीब चालीस से बयालीस रुपए के बीच चलता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि पाँच सौ पचास रुपए में आपको एक share अलॉट हुआ है। बयालीस रुपए के प्रीमियम के साथ ये ipo करीब पाँच सौ बानवे रुपए पर लिस्टिंग के संकेत आज के दिन देता हुआ नजर आ रहा है। और देखिए, प्रीमियम को अगर देखें तो ऊपरी स्तरों से काफ़ी ज़्यादा गिरावट है, करीब ये डेढ़ सौ रुपये के आसपास शुरुआती दिनों में इसका प्रीमियम था और वहां से गिरकर ये काफ़ी नीचे तक होकर अभी बयालीस रुपये पर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि प्रीमियम में काफ़ी ज़्यादा गिरावट हो चुकी है। अब देखिए, एक ही रात का वक्त है, कल आपको पता चल जाएगा कि इस ipo में आपको लिस्टिंग गेन मिलेगा या फिर निराशा हाथ लगेगी। वैसे मेरा मानना है जिस तरीके से टेगा इंडस्ट्री के कंपनी के ipo की लिस्टिंग आज हुई है, उस हिसाब से मुझे लगता है कि ये ipo भी कुछ ज़्यादा खास लिस्टिंग के साथ लिस्ट होने के संकेत यहाँ पर नहीं दे रहा है। आपको मैं बता दूं कि यहाँ पर मेरा प्रेडिक्शन है, अगर मैं एक रेंज बताऊं तो पाँच सौ सत्तर रुपये से लेकर ये ipo छह सौ बीस रुपये के बीच में, यानी पचास रुपये की रेंज है, इस बीच में ये ipo लिस्ट हो सकता है। और देखिए, लिस्टिंग इसमें बहुत ज़्यादा खास पहले भी नहीं बता रहा था, पहले भी बता रहा था कि नॉर्मली लिस्टिंग होगी और कम लिस्टिंग गेन आपको मिलेगा। और जिस तरीके से आज मार्केट में ऊपरी स्तरों से अच्छी खासी गिरावट आई है, मुझे लगता है इसके बीच में ही लिस्टिंग होनी चाहिए। फिर देखने वाली बात होगी कि भाई कहाँ लिस्टिंग होती है और हम उसका पूरा एनालिसिस भी करेंगे। तो देखिए, देखते हैं कहाँ लिस्टिंग होगी। वैसे अगर आपको ये ipo अलॉट हुआ है तो लिस्टिंग तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आप लिस्टिंग के दिन इस ipo में क्या करने वाले हैं। आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद।